नमस्कार, आप देख रहे हैं चैनल ज्ञान री बातां। मैं सविता। आज इस वीडियो में हम antrashtriya purush divas पर निबंध देखेंगे। शुरू करने से पहले आपके अपने चैनल gyan ri batan को सब्सक्राइब करें व लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। तो आइए शुरू करते हैं। आज है antrashtriya purush divas। क्यों और कब हुई इसकी शुरुआत? हर साल आप और हम 8 मार्च के दिन महिला दिवस को बहुत गंभीरता से मनाते हैं और अपने आसपास मौजूद महिलाओं को उनके योगदान के लिए धन्यवाद करते हैं। ऐसे मौके पर कई पुरुष मजाकिया तौर पर पूछते हैं कि भाई पुरुष दिवस भी होता है क्या? उनके लिए जवाब है जी हाँ, और ये दिवस आज यानी 19 नवंबर को मनाया जाता है। आखिर कब हुई इस दिन को मनाने की परंपरा की शुरुआत? 7 फरवरी उन्नीस सौ बानवे के दिन मिसौरी यूनिवर्सिटी अमेरिका के प्रोफेसर थॉमस योस्टर की कोशिशों के बाद पहली बार अमेरिका, कनाडा, यूरोप के कुछ देशों में कुछ संगठनों ने पहली बार antrashtriya purush divas मनाया। हालांकि उन्नीस सौ पचानवे के एक इवेंट में कम लोगों की दिलचस्पी के बाद से ही कई देशों ने फरवरी में ये दिन मनाना बंद कर दिया। काफ़ी समय तक माल्टा ही इकलौता देश बचा था जो इस दिन को फरवरी में मनाता था। हालांकि अलग-अलग देश इस दौरान अपने हिसाब से पुरुष दिवस मना रहे। डॉक्टर जीरोम तिलक सिंह त्रिनिदाद एवं टोबैगो के वासी थे। उन्होंने फिर से बीड़ा उठाया जीवन में पुरुषों के योगदान को एक नाम देने का, क्योंकि उनके पिता का जन्मदिन 19 नवंबर को होता था। साथ ही उनके देश ने उन्नीस सौ नवासी में इसी दिन पहली बार फुटबॉल विश्व कप के लिए क्वालिफाई कर देश को जोड़ने का काम किया। इस वजह से जीरोम ने 19 नवंबर का दिन चुना। आज 19 नवंबर का दिन लगभग 70 से ज़्यादा देशों में बतौर antrashtriya purush divas के रूप में मनाया जाता है। यूनेस्को ने भी इस प्रयास की सराहना की है, जबकि तिलक सिंह इस कोशिश को एक मंच के तौर पर देखते हैं जिससे पुरुषों, लड़कों को होने वाली परेशानियों के बारे में खुले तौर पर चर्चा हो सके। भारत में पहली बार इस दिवस को मनाया गया 2007 में, जब सेव इंडियन फैमिली नाम की पुरुष अधिकार संस्था ने इसकी शुरुआत की। खास बात यह है कि कुछ साल पहले भारत में मौजूद all India men's welfare association ने सरकार से एक खास मांग की और कहा कि वो महिला विकास मंत्रालय की तरह ही पुरुष विकास मंत्रालय भी बनाए। साथ ही राष्ट्रीय पुरुष आयोग का गठन हो और लिंग समानता का मतलब समानता की तरह पेश करे। नारी के बिना जीवन अधूरा है। नारी के बिना जीवन अधूरा है, लेकिन पुरुष भी उस जीवन को जीवंत बनाने में योगदान देते हैं। माँ बच्चे को पेट में पालती है तो पिता भविष्य में आने वाली उसकी ज़रूरतों को दिमाग में पालता है। बतौर पिता, भाई, दोस्त, दादा, चाचा, मामा, नाना, पुरुष कई किरदार हमारे आपके जीवन में निभाते हैं, जिनकी काफ़ी अहमियत होती है। इसलिए अगर आपके आसपास कोई भी पुरुष हो जिसने आपके जीवन में अहम किरदार निभाया हो तो उन्हें 19 नवंबर के दिन ज़रूर विश करें। जय हिंद, जय।